इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग ये समाल अक्सर हमारे मन में आते हैं इन्वेस्टिंग जिससे हम अपने वेल्थ को क्रियेट कर सकते हैं अगर आपने वेल्थ क्रियेट किया है तो उस वेल्थ को मल्टिप्लाय कर सकते हैं इन्वेस्टिंग से वहीं ट्रेडिंग जो आपक एक regular income generate करता है यह income active income हो सकता है या आप लगातार profitable रहते हैं तो यह आपका passive income source भी हो सकता है तो trading हमारा एक income source होता है जब कि investing हमारे wealth को create करता है या आप अच्छा wealth create कर लेते हैं तो उस wealth को investing के जरीए आप multiply कर सकते हैं तो investing में आपको अच्छे fundamentally strong stock चुनने रहते हैं और उसे आप long term के लिए hold करते हैं 1 year, 5 years, 10 years, 20 years बहुत सार इंवेस्टर ऐसे भी होते हैं जो lifetime अपने stock को sell नहीं करते हैं lifetime उसको hold करते हैं वहीं trading में आप जो है अच्छे volatile stock चुनते हैं जो high beta वाले stock है जो आपको अच्छा का स momentum दे वो day trading के लिए हो सकता है short term, one big, one month, six month, one year तक के लिए भी हो सकता है तो trading में हमारा आ जाता है positional trading, swing trading, day trading तो अगर आपको इस तरह के short video पसंद आया हो तो वीडियो को like और share के जेए और चैनल को subscribe जरूर कर लिजिएगा